साथियों नमस्कार, आपका अपना YouTube channel Lakshit easy tech में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पारा क्लास के सत्यापन से संबंधित बहुत से प्रश्न शिक्षकों के दिमाग में उठ रहे हैं। इनमें मुख्य रूप से पारा क्लास का सत्यापन किसके द्वारा किया जाना है, पारा क्लास का सत्यापन हमें कितने बार करना है और पारा क्लास में जो ऑडियो फाइल अपलोड करना है वह हमें किस प्रकार करना है। तो चलो दोस्तों, इन सभी बातों को हम इस वीडियो के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले साथियों, आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद लेफ्ट साइड के इस थ्री लाइन को प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद शिक्षक के कार्य में चले जाएंगे। उसके बाद पारा क्लास का सत्यापन करें। इसको जैसे ही प्रेस करेंगे साथियों, आपके ब्लॉक का नाम और संकुल का नाम आपको यहाँ पर नज़र आने लगेगा। उसके नीचे है भौतिक रूप से मॉनिटरिंग और टेलीफोन से मॉनिटरिंग। भौतिक रूप से मॉनिटरिंग के ऑप्शन को जैसे ही टच करेंगे साथियों, यह जो बॉक्स है वह फिल हो जाएगा। अब ध्यान रखेंगे, भौतिक रूप से मॉनिटरिंग का प्रयोग शाला के जो प्रभारी शिक्षक है वो करेंगे, शाला के प्रधान पाठक है वो करेंगे और जो संकुल समन्वयक है वो इसका प्रयोग करेंगे। इसके अलावा उच्च अधिकारी भी इस ऑप्शन का प्रयोग कर सकते हैं। अब दूसरा ऑप्शन है टेलीफोन से मॉनिटरिंग करें। इसको जैसे ही टच करेंगे साथियों, यह भी फिल हो जाएगा। तो टेलीफोन से मॉनिटरिंग का प्रयोग मुख्य रूप से उच्च अधिकारियों के द्वारा ही किया जाना है। उच्च अधिकारी ही इसका प्रयोग कर सकते हैं। उच्च अधिकारी टेलीफोन के द्वारा आपके विद्यालय के बच्चों का जो है सत्यापन कर सकते हैं। अब नीचे है साथियों, गांव का चयन करें। यहाँ पर गांव का नाम चयन कर लेना है, फिर पारा क्लास का नाम। अब यहाँ पर विद्यार्थी की संख्या पुष्टि करें। यहाँ पर हमें जितने विद्यार्थियों का सत्यापन किया जा रहा है उसकी संख्या फिल करनी है। उसके बाद है फीडबैक। फीडबैक में चार ऑप्शन है साथियों। यहाँ से चार ऑप्शनों में से जो अधिकारी हैं या सत्यापन करता है वो किसी भी ऑप्शन का प्रयोग कर सकते हैं। अब यहाँ पर है ऑडियो फाइल अपलोड करें। ऑडियो फाइल साथियों यहाँ पर एम पी थ्री ही सपोर्टेड है। ध्यान रखेंगे, एम पी थ्री फाइल को ही आपको यहाँ पर अपलोड करना है, क्योंकि एम पी थ्री के अलावा आप दूसरे फाइल को यहाँ पर अपलोड नहीं कर सकेंगे। अब कौन सी फाइल रहेगी वह साथियों, जब उच्च अधिकारियों के और हमारे बीच में किसी फ़ोन के द्वारा संवाद होगा, बातचीत होगा, हम उस बातचीत को रिकॉर्ड कर लेंगे। उसके बाद उसी रिकॉर्डेड फाइल को हम एम पी थ्री में कन्वर्ट करके यहाँ पर अपलोड कर देंगे। नीचे है रिमार्क्स। रिमार्क्स है साथियों, यहाँ पर हम सुझावात्मक टिप्पणी भी दे सकते हैं या फिर कोई अच्छी अच्छी जानकारियाँ जो अच्छी लगे हमें उसको भी यहाँ पर बिंदुवार हम लिख सकते हैं। उसके बाद सुरक्षित करें। सुरक्षित करने के बाद आपके द्वारा जो सत्यापन का कार्य है वह पूर्ण हो जाएगा। तो para class का सत्यापन हम एक से अधिक बार भी कर सकते हैं, तो ध्यान रखेंगे साथियों, पारा क्लास के सत्यापन से संबंधित जितने भी बातें थी वह इस वीडियो में आ गई है। और किसी भी बात की जानकारी आपको लेनी हो तो बिल्कुल टिप्पणी करिएगा, कमेंट करिएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।